मैं सब के बारे में सोचती हूँ, फायदा या नुकसान नहीं, बस एक सोख़सान से जीने का और मुझे में कोई गुमान नहीं, छोड़ दूँ, बुरे बक्तों में अपनों का साथ, वो ऐसी मैं इंसान नहीं नमस्कार, मैं पुश्पांजली, आप सभी दश्कों का केवी स्टूडियो के कारिक्रम, कहता बेगुसराई, बढ़ता बेगुसराई में हार्दी कभी नंदन करती हूँ, स्वागत करती हूँ हमारा एक यूट्यूब चैनल है, स्टार्स ओफ बेगुसराई, जिसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें आज मैं आपको एक ऐसी महिला सक्सियत से मिलाने जा रही हूँ, जो अखिल भारतिय सर्व वैश्य एकता महासबा ट्रस्ट की जिला धक्षे और भारतिय लोक मंच पार्टी की जिला संयोजी का है, तो आईए मिलते हैं सुनीता जी से और सुनते हैं इनकी कहानी, इनकी जु सुनीता जी हमारे केवी स्टूडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। माजी कार में आपका लगाओ, कब और कैसे हुआ? लगाओ तो हमें पांचे साल से ही था, लेकिन इसमें कोई नाम नहीं था, वर्क तो करते ही थे, नाम नहीं था इसमें. जिसे की देखिये, जिसे छोटे-छोटे वर्क जो होते हैं, जितने भी जिसे माता बहने हैं, जिनको भी प्राब्लम होता है. तो अगर कोई उनको मने प्रॉबलम को मने नहीं खतम किये तो जिसे कि हमको ये पता है कि यहाँ पे इनको ये कारिय है हमको ये पता है यहाँ पे ये कारिय होगा तो मेरे पास वो आती थी हमको बोलती थी कि सुनिता जी हमको ये कारिय कर बाना है कि ठीक है, हम कर देंगे, तो हम उनका कारिया कर देते थे, पहले से, इस सम्में लगाव हमें पहले से भी था, जले बहुत ही अच्छी बात है, कि तुसरों की सेवा करना, अपना धर्म समझती हैं आप, सुनते जैसा कि मुझे पता चला कि आप जॉब में भी थी, और समाजी क सारी से जुडाव के लिए अपने जॉब को भी चौड़ भी छोड़ दिया, तो ऐसा क्यूं? ऐसा क्यों जिसे कि जॉब करते थे, टाइम ने मिलता था हमको, समाज के लिए, टाइम ने मिलता था, कि नहीं को कोई प्रॉबलम था, तो मेरे पास आते थे, कि सुनिता जी, हम को ये काम करवाना है ये काम करवाना है तो हम टाइम नहीं दे पाते थे तो इसी लिए हमने जॉब को छोड़ दिया जी छोड़ दिया तो टाइम तो हो गया बहुत मेरे पास समाज के लिए तो उनका काम हम कर देते थे जी उनका काम भी हो गया मन भी मेरा लगया इसमें को तो जब आपने जॉब को छोड़ा और पूरी तरीके से समाजी कार्में लग गए तो परिवार वालों के क्या प्रतिकिलिया थी? जैसे कि मेरे पिता जी कहते थे कि बेटी अपने लिए तो सब जीते हैं दूसरों के लिए भी तो जी के देखो उसमें भी खूसी मिलती है जी तो अभी आप अखिल भारतिये सर्वेश्य एकता महासाबा ट्रस्ट की आप बत्व जीलादक्ष हैं तो जीलादक्ष होने के नाते आपके क्या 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 कारी हैं? जिला देख्षा होने के नाते, इसमें देखेहे, पहले तो हम करते थे सॉःसल वर्क तो इसमें जिला धियक्ष नहीं थे fine इसमें वेस समाज अखील भारती है सर्वेस एकता महासवाज ट्रस्ट के हराज्ट महामंतरी सन्नी गुपता जी ने हमें जिलाध हक्ष का प्द दिये मैं उनको भी बहुत बहुत धन्नबाद देना चाहती हूँ, उन्होंने हमें इस लाइक समझे और जिलाद हक्ष का पोस्ट हमको दिये, इसमें हमको जिलाद हक्ष में यह पद दिये तो उसको हमको भली भाती यह जो है टीम को बनाना है उसमें जिलाद हक्ष में उसमें हमको यह टीम बना है जो अच्छ अश्ट कर रहे एंधिया ओर लुकू से समुझें मिलाके करे चाहिस्त कि छल भी रहें ए दादमा देना चाहती हूं भोगा कृटक्र प sacrific है जो एक कारे 顆 हैं तो वह कितने समख करने किया है और उनके क्या कारे आ Mayo सब्सक्राइब पर भावित इस समाज से एक जूट लाने में वो सब भी की एक जगा की है या दो है तो यह टीम अलग बना यहां नहीं सब अलग लग अलग जगा की है जैसे एक दो जगर का नाम बता है हमें जिसे बेउस्राय जी विस्नुफूर बरवनी जी नागदा जी लोया नगर जी पावर होस ऐसे बहुत से हैं जो अलग अलग जगा से टीम है सुनिता जी चुकि आप महिला कारे करता है तो महिलाओं को अनेक समस्याओं से गुजरना पड़ता है और आपके बाहरी काम हैं तो बाहर में कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ता है आपको यह तो वाजसा ही बोले आपने, महिला को तो बहुत कुछ देखना पड़ता है, जो घर भी और बहार भी देखना पड़ता है, जैसे कि टीम बनाने को लेके, यह तो समस्या है, लेकिन टीम में बनाएंगे तो फिर कैसे क्या होगा, तो इसमें जो है, हमने इसमें जीत और महनत की है, जी, इस समस्या, समस्या तो बहुत आया हम पे, लेकिन सब को देखते हुए, इस कारियों को हमने पुर्णी किया, जी, सुनीता जी चुकी आप महिला है, और महिलाओं को घर से बाहर का कारिया, काफी परिशानियों का सामना क पड़ा है और आपके जो काम हैं वो बाहर की ही काम है तो कौन-कौन से समझ्याओं का सामना करना पड़ा है आपको जैसे कि देखिए के यह बाद तो आपने सही बोले हैं जिसे घर सेदस बनाने को लिएकर दस बूझे निकलते तो इस बीच में जितने भी समस्य आते जाना समझाना दो तीन घंटा टाइम देना जी उसके बाद एक दीन में पौन छे टीम बना लेते हैं बना लेते ही तो हमको घर आते आते हैं कभी चे कभी साथ कभी आट कभी तो सर्याइट बह जाता था जी यहां घर पर आएं तो बच्चे मेरे इंति- मुमी कब आएंगे करें वो ऊदूसपा के काली को आप कैसे मैनेज करते हैं से बैलेंस करती है यह वी अपक पॉंट की बाद लिया हैं घर देखना बाहर देखना इसमें जो है मेरे हैस्में का सभण यहां कि उनका जो है सईयोग नहीं को सब्सक्राइब mudarने मुझे पता है कि आप भारतिय लोकमंच पार्टी बतऔर जीला नहीं हें तो इसमें आपके क्या कारी है इसमें भारतिये लोग मंजपाटी में जिला सोयोजक हम बने हैं उसमें भी मेरा यह कारी है टीम बनाना जीतने भी समाज है उनको एक जूट लाना ताकि यह तो जानते हैं हम एक हैं तो सरफ स्रेश्ट हैं एकता में सबसे बरा खजाना है अक्य समाज के पढ़ती है तो इसमें आपको क्या समाज का सपोर्ड में देखते हुए समाज के लिए समाज के लेका निया हूं और वो भी यह टीम बना रहे हैं, उनको भी हम बोल दिये, वो भी इस टीम को बनाने में लगे हुए है, उन सब का भी सपोर्ट है सुनिता जी, आपके भविशी के लिए काफी सुभ कामना है हमारे केवी स्टूडियो के तरफ से, और केवी स्टूडियो भी आपको सपोर्ट करती है और करेगी, मैं चाहूंगी कि आप हमारी जो दर्शक, हमारी जो महिलाएं दर्शक हैं, उनको कुछ संतेश दें जितने भी माता बने हैं, सबसे मैं अनुरोध करती हूँ कि घर के कारियो को देखते हुए, अपने आप में हवसला बुलंद रखें और आगे बढ़ें और समाज को एक जूट लाने में सहीयोग करें मैं यही आप लोग से कहना चाहती हूँ कि घर में रहने, घर को देखते हुए, घर को देखते हुए, जितने भी माता बने हैं, एक जूट, एक समाज बनाईए, तो इससे जो है, एक ता सबसे बड़ा खजाना है, ये तो आप सब ही जानते हैं एक समाज बनाई है एक जूड बनाई है सुनिता जी आपने जो वैसे समाज का संगठन किया है तो इस संगठन को बनाने का उदेश ही क्या है क्यों बनाया है आपने इस संगठन को मैंने इस संगठन को इसलिए बनाया क्योंकि देखिये जितने भी जितने भी समाज में है उसम बेपारी भाई हैं जितने भी हैं जो भी हैं तो एक जूट अगर हो जाएंगे एक जूट तो कितनी खुशी की बात होगी समाज में कितना बराबद लावाएगा इसलिए मेरा यही उद्देश है कि जितने भी हैं समाज में सब एक जूट बन जाए एक जूट बन के रहें यह यह सबसे बड़ी सोभाग की बात होगी एकता में सबसे बड़ा बल है सब बढ़ चटके आगे आए और एक जूट बने हम एक हैं तो सर्वस्रेश्ट है जैसे कि आप सब जानते हैं कि बेपारियों भाईयों को कितने समस्या आ रहे हैं लेकिन वो जो है आगे आके आगे आके समस्या का समादान नहीं करते हैं नहीं करते हैं तो इसलिए पीछे रजाते हैं मेरा उद्यस यही है जितने वेवारी भाई हैं उनकी समस्या आप लोग तक मैं पहुंचा सकूँ और उनका जो समस्या है मैं दूर करने की कोशिस कर सकूँ मेरा उद्यस यही है मतलब जो भी जो भी वैश्य समाज है, उनकी जो समस्यां हैं, वो आप आमजंग तक पहुचा रही हैं, चलिए सुनिता जी यह तो काफी अच्छी पहले, और आपकी जो यह सोच है, वो हमारे केवी स्टूडियो के माधन से, उनने वैश्य समाज को जरूर जाएगी, और वो अपनी समस्या में भी है, पर मैं बैमान नहीं, मैं सब के बारे में सोचती हूँ, फाइदा या नुकसान नहीं, बस एक सोखहिसान से जीने का, और मुझे में कोई गुमान नहीं, छोड़ दू, बुरे बक्तों में अपनों का साथ, वो ऐसी मैं इंसान नहीं, नमस्कार, मैं सुनिता गु झाल